जोहार नमस्कार। आजसू पार्टी के सुप्रीमो सुदेश महतो को दूसरी सीट अभी तक भाजपा की तरफ से नहीं दी गई है। हालाँकि 28 तारीख को दूसरे फेज के लिए यानी 20 नवंबर को होने वाले चुनाव के लिए 28 तारीख तक ही नामांकन का आखिरी दिन है और अभी कुछ घंटे बचे हुए हैं और उसमें जो है टुंडी विधानसभा सीट को लेकर जिस तरह से रसाकसी या फिर खींचतान जारी है, उसमें उम्मीद की जा रही है कि सुदेश महतो के लिए दूसरी सीट भाजपा छोड़ सकती है। हालाँकि भाजपा की कोशिश है कि यह सीट भी उसके खाते में आ जाए, लेकिन चूँकि घटक दल का मामला है और सुदेश महतो को एक सीट के लिए भाजपा नाराज़ नहीं कर सकती है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इस फिराक में है कि सुदेश महतो को साथ रख करके ही भाजपा सत्ता में और 2024 में उसकी सरकार बने। इसके लिए कई तरह की मेहनत की जा रही है, कड़ी मेहनत की जा रही है। एक पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, एक वर्तमान मुख्यमंत्री असम के हिमंत बिस्वा शर्मा लगे हुए हैं तथा तमाम जो है केंद्रीय नेता लगे हुए हैं, जिसमें प्राइम मिनिस्टर का आना जाना जारी है, केंद्रीय गृह मंत्री का आना जाना जारी है, अमित शाह जी का आना जाना जारी है, फिर उसके बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी का आना जाना जारी है। तो तमाम केंद्रीय नेतृत्व और तमाम केंद्रीय नेता आ जा रहे हैं और अपनी बात रख रहे हैं और सरकार बनाने की जी तोड़ कोशिश की जा रही है। तो ऐसे में एक सीट के चलते जो है वो सुदेश महतो को नाराज़ नहीं करेगी और यदि नाराज़ कर देती है तो संभव है कि सुदेश महतो यदि एक ही सीट से लड़ते हैं, जहां सिल्ली उनका पुराना विधानसभा क्षेत्र है और वहां पर इस बार उनको कड़ी टक्कर मिल रही है। एक तरफ जहां झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा की तरफ से हैवीवेट आंदोलनकारी नेता देवेंद्रनाथ महतो हैं, जो लगातार पिछले दो साल से विभिन्न मुद्दों को लेकर लाठी चार्ज के शिकार होते रहे हैं, आंदोलन में रहे हैं, सड़कों पर आंदोलन करते रहे हैं, छात्रों के पक्ष में आवाज़ उठाते रहे हैं। और दूसरी तरफ जिनकी अपनी पार्टी थी खतियानी झारखंडी पार्टी, अब वो अपनी पार्टी को भी मर्ज करेंगे झारखंड मुक्ति मोर्चा में और उन्होंने अपनी जो है सदस्यता भी ले ली झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मौजूदगी में। तो ये दोनों नेता, एक तो अमित महतो वहाँ से पहले विधायक भी रह चुके हैं, उनकी पत्नी भी विधायक रही हैं, उपचुनाव में भी जीत गई थी वो और सुदेश महतो को ही हरा करके सुदेश महतो को अमित महतो भी हराए हैं। तो दो विधायक अमित महतो पूर्व में रहे हैं उनकी पत्नी और ये तो इसका भी एक कहीं ना कहीं बिना जनाधार के तो जीत होती नहीं है तो कहीं ना कहीं अगर इनकी जीत तब हुई थी तो निश्चित तौर पर इनके भी अपने फॉलोअर या अपने समर्थक इनके हैं। लेकिन देवेंद्र नाथ महतो से भी जो कड़ी टक्कर और चुनौती मिल रही है तो वो अपने आप में एक अहम है, क्योंकि पिछले लोकसभा चुनाव में ही देवेंद्रनाथ महतो को लगभग पचास हज़ार वोट का लीड मिला है। तो इसका मतलब है कि इस क्षेत्र में उनके भी चाहने वाले हैं और उनके भी समर्थक हैं और कहीं ना कहीं उनके आंदोलन से प्रभावित लोग हैं और नए जो वोटर बन रहे हैं उनको कहीं ना कहीं चाह रहे हैं। तो ये बड़ी चुनौती है सुदेश महतो के लिए। ऐसे में सुदेश महतो की यह कोशिश कि कम से कम दो सीट पर चुनाव लड़ें, हालाँकि इसको लेकर संभव है कि सिल्ली की जनता जो है वो नाराज़ हो और सुदेश महतो पर भरोसा न करने की स्थिति में दूसरे प्रत्याशी की जीत सुनिश्चित कर दे, चाहे वो अमित महतो हों चाहे देवेंद्र नाथ महतो हों, क्योंकि होगा कि क्यों आखिर उनको सिल्ली विधानसभा सीट की जनता या उनके समर्थकों पर भरोसा नहीं रहा, यदि लगातार उनको जिताती रही है, कई बार उनको विधायक बनाती रही है अगर सिल्ली की जनता, तो इस बार उन्होंने दूसरी सीट की खोज क्यों की? यह एक सवाल वहाँ के लोगों के जहन में है और यह सवाल काफ़ी गंभीर सवाल है कि आखिर सीट, दूसरी सीट चुनने को क्यों बाध्य हुई या दूसरी सीट से चुनाव लड़ने को क्यों बाध्य हुए सुदेश महतो। तो एक सवाल वहाँ की जनता के जहन में है और इसको लेकर के सुदेश महतो को जवाब भी देना होगा। लेकिन आखिरी समय तक, आखिरी मौके तक सुदेश महतो की कोशिश है कि टुंडू से भी वो प्रत्याशी बने और ताकि एक जगह अगर उनकी हार होती है तो दूसरी सीट से उनकी जीत हो, तो कम से कम सत्ता के केंद्र में रहेंगे और कहीं ना कहीं अगर सरकार बनती है तो सरकार में एक अहम पोर्टफोलियो के तहत, अहम विभाग के तहत उस विभाग के मंत्री होंगे और कहीं ना कहीं जो उनका एक पहचान एक तरह से है उनकी कि कम से कम सत्ता के इर्द गिर्द या सत्ता के केंद्र में रहना या सत्ता के आसपास रह करके जिस रूप में वो एक अपना अस्तित्ववादी राजनीति जो होती है, खासकर और झारखंड में खूब देखी जा रही है कि कम विधायक पर जिस तरह से मधु कोड़ा मुख्यमंत्री बन जाते हैं, उसी तरह से कम विधायकों की संख्या पाँच छः के आधार पर सुदेश महतो उप मुख्यमंत्री बन जाते हैं। तो ये सत्ता की अस्तित्ववादी राजनीति है, ये जो अस्तित्ववादी राजनीति की अपनी एक महिमा और महत्वाकांक्षा होती है और उसमें कम से कम सुदेश महतो अग्रणी है, उनकी इस रूप में भी पहचान है, तो उसमें रहना चाहते हैं सत्ता के इर्द गिर्द। तो ऐसे में अगर एक सीट से हार हो तो दूसरी सीट कम से कम उनके कब्जे में रहे, उसके आधार पर वो विधानसभा पहुँचे और उनको मंत्री बनाने में और संतरियों के बीच रहने में उनको कोई दिक्कत नहीं हो। कम से कम उनके जो कुछ भी विधायक रहेंगे और सरकार बनाने में जिस तरह से झारखंड में विधायकों की संख्या दो चार भी अगर कम पड़ जाती है तो उसमें जो कोई भी अगर इस संख्या में होते हैं और जिनकी जो संख्या होती है उसके आधार पर उनको काफ़ी महत्व मिलता है। इसी में कहा जा रहा है कि अगर जयराम महतो जो है वो कम से कम सरकार बनाने में अपने बलबूते नहीं आए तो किंग मेकर की उनकी भूमिका जो है वो अग्रणी हो जाएगी और वो काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। अगर इतनी विधायक की संख्या उनके पास आ जाती है, पाँच, सात, आठ, दस, जितनी भी उनके पहले ही चुनाव में अगर विधायक बन जाते हैं तो यह उनके लिए एक बहुत बड़ी बात होगी। हालांकि जयराम महतो का पूरा का पूरा संकल्प, बदलाव संकल्प जो है वो सत्ता और व्यवस्था परिवर्तन को लेकर है और यह झारखंड वासियों पर निर्भर करता है कि झारखंड के लोग जयराम महतो के एजेंडे और मुद्दों को लेकर किस रूप में ले रहे हैं, किस रूप में उनके पक्ष में वोट और मतदान करते हैं। और ख़ासकर युवाओं की भूमिका अहम है और युवा किस रूप में जो है वहाँ के जनमानस को प्रभावित करते हैं कि युवा जिस रूप में सक्रिय रहे हैं लगातार आंदोलन में, उनकी भी भूमिका इसलिए है कि क्या वो प्रभावित कर पाते हैं अपने सगे संबंधियों, परिवार वालों को और रिश्तेदार, नातेदार को या पड़ोसियों को या कम से कम अपने समाज और प्रखंड स्तर के लोगों को कम से कम अपनी पहल के तहत, अपनी भूमिका के तहत। तो इसके आधार पर सुदेश महतो आखिरी मौके तक जो है वो प्रयास कर रहे हैं कि उनको कम से कम टुंडी सीट मिले और जो है वो उनको प्रत्याशी बनाया जाए। जिस तरह से उनकी भूमिका है तो भूमिका बढ़ती रहे और वो कम से कम कम न हो, कम से कम जहाँ तक पहुँचे हैं उप मुख्यमंत्री तक, तो वहाँ तक कम से कम उनकी पहुँच बनी रहे या विभागीय मंत्री के तौर पर कम से कम दो चार विभाग के मंत्री भी जो अगर वरिष्ठ मंत्री बनते हैं तो आज की तारीख में ऐसे वरिष्ठ मंत्रियों को दो चार विभाग की जिम्मेदारी दी जाती है, तो कम से कम यह भूमिका भी उनकी बनी रहे झारखंड की राजनीति में। चूँकि क्षेत्रीय पार्टी है तो इसलिए सत्ता के इर्द गिर्द रहना उनकी एक तरह से कहीं बाध्यता है या कहीं ना कहीं उनकी महत्वाकांक्षा है या कहीं ना कहीं उनकी राजनीति में बने रहने के लिए एक ठौर ठिकाना है। तो इतना कुछ अगर वो कर पाते हैं और भाजपा अगर उनको दे देती है, हालांकि भाजपा क्या करती है क्या नहीं, लेकिन सुदेश महतो की एक बेहद ज़रूरी कोशिश है, एक दबाव भी है कि यह सीट जो है उनके ही खाते में और वो सुदेश महतो वहाँ टुंडी से प्रत्याशी हों। और ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से सुदेश महतो दबाव बनाए हुए हैं, भाजपा कहीं ना कहीं यह सीट जो है सुदेश महतो के खाते में देगी और अगर वहाँ वो प्रत्याशी बनते हैं तो मोतीलाल महतो प्रत्याशी हैं, उनसे टक्कर होगी। जोहार, नमस्कार।